हाय एवरीवन, तो आज हम आपके लिए एक और क्वेश्चन लेके आए हैं। JEE Main का क्वेश्चन है। JEE Main 2022 में आया था, 27 जुलाई को इवनिंग शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया हुआ था। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमें फैमिली ऑफ सर्कल जो दे रखा है वो पास हो रहा है, family of circles passing through a comma zero and minus a comma zero, ये दिख रहा होगा आपको। तो हमें क्या बताना है, differential equation of the family of circles passing through these points. मतलब हमें फैमिली ऑफ सर्कल्स है दिया हुआ है जो कि इन दो पॉइंटों से पास हो रहा है, उसका Differential Equation बताना है। ठीक है, तो क्वेश्चन कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर हमने वेरिएबल पॉइंट इसको बोल सकते हो कि ए कॉमा जो जीरो लिया है वो हमने एक ए की वैल्यू कुछ भी होगी तो उस उस अकॉर्डिंग उस अकॉर्डिंग हमारा जो पॉइंट है वो वेरी करेगा। तो हम बोल सकते हैं कि पॉइंट जो है हमने वेरिएबल पॉइंट्स ले लिए हैं, बट आपको एग्जाम में कुछ फिक्स्ड पॉइंट की तरह आपको दिखेगा, जैसे टू कॉमा जीरो और माइनस टू कॉमा जीरो, तो इस तरीके से आपको दिखेगा क्वेश्चन पेपर में, बट हमने यहाँ पर इसको वेरिएबल पॉइंट की तरह कंसीडर कर लिया है। ठीक है, तो अब क्वेश्चन कुछ दिख रहा है आपको, समझ में आ रहा होगा। अब हमें क्या बताना है, इसका Differential Equation बताना है। तो हम मान के चलते हैं उसका जो सेंटर है, इस सर्कल का सेंटर वो एच कॉमा के पर है। ठीक है, समझ में आ रहा है। हम हमने इसका मान लिया कि सेंटर ऑफ the circle किस पॉइंट पर है, एच कॉमा के पर है। तो उस सर्कल की इक्वेशन क्या होगी, x minus H का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर, एक सेकेंड इसको रफ कर दूँ थोड़ा सा, y minus के का whole square is equal to r square. ये आर क्या है, यहाँ पर रेडियस है। ठीक है, तो अब हमें समझ में आ रहा है ये इक्वेशन होती है। ठीक है, अब क्या कह रहा है कि जो ये पॉइंट्स है a comma zero and minus a comma zero, ये जो पॉइंट्स हैं, ये दोनों पॉइंट्स, ये और ये पॉइंट्स, ये करते हैं कि अगर ये पॉइंट, ये जो सर्कल है, ये जो सर्कल की इक्वेशन है, अगर मैं ये जो सर्कल है ये अगर ये इस पॉइंट से पास हो रहा है, इसका मतलब है कि इस पॉइंट को अगर x और y के बदले रखूँगा तो ये इस इक्वेशन को इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। सेटिस्फाई करने का मतलब क्या है कि right hand side is equal to left hand side होना चाहिए। तो चेक करते हैं, पहले इस पॉइंट को पुट करते हैं, फर्स्ट पॉइंट को ए कॉमा जीरो को पुट करते हैं, तो इक्वेशन क्या मिलेगी, एक्स के बदले ए रखेंगे और वाई के बदले जीरो रखेंगे। तो जब भी मैं चेंज करूंगा तो क्या मिलेगा, जीरो माइनस एच का whole square plus y, y की वैल्यू जीरो रखनी है हमें, माइनस के का, के तो के ही रहेगा, ठीक है, के का whole square is equal to r square, ये होगा। ठीक है, ये हमारे पास मान के चलते हैं ये फर्स्ट इक्वेशन है। ठीक है, ये हमारे पास पहली इक्वेशन हो गई। अब हम लेते हैं दूसरी इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन कैसे होगी कि अगर ये जो सर्कल है, ये जो सर्कल है वो इस पॉइंट से भी पास हो रहा है, इस पॉइंट से माइनस ए कॉमा जीरो से, इसका मतलब है अगर मैं माइनस ए कॉमा जीरो को इस इक्वेशन में रखूँगा तो ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए, फॉर मतलब कि right hand side left hand side के बराबर होगा। तो एक्स के बदले क्या रखेंगे, माइनस ए और वाई के बदले जीरो, तो रखते हैं। तो एक्स के बदले, और सॉरी यहाँ पर ए होना चाहिए था, और माइनस ए माइनस एच का whole square plus zero minus k का whole square is equal to r square. ये दो इक्वेशन आपको दिख रहे होंगे, ये ए है, हमने गलती से ओ जीरो जीरो लिख दिया था। तो ये हमारे पास दो इक्वेशन आ गए। ठीक है, अब हमें क्या करना है कि हम दो, इन दोनों को आपस में सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये जीरो माइनस के मतलब के का स्क्वायर और ये भी जीरो माइनस के के का स्क्वायर, ये आर स्क्वायर, ये भी आर स्क्वायर. तो अगर मैं इस इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो क्या हो जाएगा, ये और ये ख़त्म हो जाएगा, ये और ये ख़त्म हो जाएगा, क्या बचेगा, ए माइनस एच का होल स्क्वायर माइनस में माइनस ए माइनस एच का whole square is equal to zero. समझ में आ रहा है? तो मैं इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकता था, अगर मैं लिखना चाहूँ तो देखो मैं इस इक्वेशन को a माइनस एच का whole square is equal to minus a minus h का होल स्क्वायर। मैं इस इक्वेशन को मैं माइनस अगर कॉमन ले लेता हूँ तो माइनस माइनस अंदर ही लेके चलते हैं, ए प्लस एच और इसका होल स्क्वायर, मैं कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ। और इसका मतलब भी होता है कि ये माइनस को अगर मैं इसका होल स्क्वायर करूँगा तो ये कहीं ना कहीं प्लस बन जाएगा और ये फाइनली मेरे पास ए प्लस एच का होल स्क्वायर दिखेगा और ये ए माइनस एच का होल स्क्वायर दिखेगा, ये होल स्क्वायर था, ठीक है। तो मुझे फाइनली ऐसा कुछ दिखेगा। तो यहाँ पर जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा ए, फाइनली मेरे पास a square plus h square minus two a h इधर बचेगा और इधर क्या बचेगा, a square plus h square plus में टू ए एच बचेगा। ये एच स्क्वायर, ये एच स्क्वायर, ये ए स्क्वायर, ये ए स्क्वायर, क्या बचेगा मेरे पास, अगर मैं इसको भी इस साइड ले आऊँ तो minus four a h is equal to zero और यहाँ से एच की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो। आपको ये दिख रहा होगा एच की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, जीरो आ गई। अब हम क्या करते हैं कि इस एच की वैल्यू को हम ऊपर वाले इक्वेशन में रखते हैं, इन दो इक्वेशनों में रख देते हैं, एच की वैल्यू इसमें रखेंगे तो हमारे पास क्या मिलेगा, इस इक्वेशन में अगर मैं एच की वैल्यू रखता हूँ, या तो इसमें रख लो या फिर इसमें रख लो, किसी में भी रख लो, तो हमारे पास इक्वेशन क्या मिलेगी, हमारे पास इक्वेशन मिल जाएगी ए, ए माइनस एच का होल स्क्वायर जो मेरे पास इक्वेशन थी, प्लस वाई माइनस के का होल स्क्वायर जो कि ज़ीरो था, ज़ीरो माइनस के का whole square is equal to r square था। तो अब एच की वैल्यू भी ज़ीरो रखेंगे तो a square plus k square is equal to r square, और तो हमारे पास आर स्क्वायर की वैल्यू आ रही है इतनी, ठीक है, हमारे पास आर स्क्वायर की वैल्यू इतनी आ रही है। तो जब हम इस इक्वेशन को, जो हमारी इक्वेशन है, इस इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, वो इक्वेशन ऑफ सर्कल हमारे पास क्या है, x माइनस एच का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का whole square is equal to r square, हमारे पास ये इक्वेशन है, ठीक है। जब इस इक्वेशन में हम आर की वैल्यू भी और एच की वैल्यू भी, जो जो चीज़ें हमारे पास हैं उनको हम पुट करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, हमें फाइनली मिलेगा एच की वैल्यू है जीरो तो एक्स माइनस जीरो का whole square plus y minus k का whole square is equal to r की वैल्यू क्या है, a square plus k square, ठीक है। ये हमारे पास फाइनल इक्वेशन आई है जब हमने सब पुट, पुट कर दिया, सबकी वैल्यू पुट कर दी। तो अब हम क्या करते हैं, इसी इक्वेशन को डिफरेंशिएट कर देते हैं। हमें differential equation ही तो चाहिए इस, इस इक्वेशन की, इस सर्कल की, ये जो सर्कल है इसकी differential equation चाहिए। तो जब डिफरेंशिएट करेंगे तो ये एक्स स्क्वायर ही है फाइनली, तो ये हो जाएगा two x, with respect to x differentiate कर रहे हैं तो ये टू एक्स और एक्स का differentiation with respect to x one, प्लस इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, टू इंटू में y माइनस के चैन रूल से, और y माइनस के का डिफरेंशिएशन, ये y का differentiation with respect to x कितना हो जाएगा, d y by d x, और k का डिफरेंशिएशन जीरो, तो उसको रहने देते हैं। तो इज इक्वल टू ये ए स्क्वायर कांस्टेंट है और k भी कांस्टेंट ही है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, इन सब का जीरो, ठीक है। तो हमारे पास फाइनल इक्वेशन मिल रही है two x plus y minus k into में d y by d x. अब यहाँ से क्या करते हैं, इसको के की वैल्यू यहाँ यहाँ से फाइंड करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वहाँ से तो अभी तक हमें के की वैल्यू नहीं मिली है, तो के की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे। किस तरीके से निकाल सकते हैं, तो क्या करते हैं कि इस टू एक्स को उस साइड ले जाते हैं, इस टू एक्स को इस साइड ले जाते हैं, तो क्या मिलेगा हमें टू, या फिर टू को आ, हम हटा भी सकते हैं यहाँ से टू और इस टू को हटा सकते हैं, तो हमें फाइनली क्या मिलेगा एक्स, जब हम इसको इस साइड ले जाएंगे तो ये एक्स उस साइड चला जाएगा, तो इसको इरेज कर देता हूँ, ठीक है। तो हमें finally y minus k into में d y by d x is equal to x, ठीक है, माइनस का एक्स मिलेगा हमें, इस तरीके से मिलेगा। अब हम क्या करते हैं कि इस d y by d x को भी इधर ले आते हैं, और d y by d x को मैं फाइनली मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं d y by d x को बार बार ना लिख के d y by d x मैं इसको वाई डैश बोलता हूँ, ठीक है। तो ये सिंपल थोड़ा हो जाएगा। तो मैं इस चीज़ को क्या लिख सकता हूँ, वाई माइनस के इंटू में y dash is equal to minus of x, और वाई डैश यहाँ से क्या हो जाएगा, y dash sorry y dash को इधर डिवाइड में ले आते हैं, तो हमारे पास y minus k is equal to minus का एक्स अपॉन में वाई डैश, इस तरीके से कुछ हो जाएगा। और यहाँ से के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से आ जाएगी minus k is equal to minus x upon में वाई डैश माइनस वाई, इस तरीके से आएगा। और जब के की वैल्यू फाइनली निकालेंगे तो k is equal to x upon y dash plus y, इस तरीके से हमारे पास के की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। के की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, इतनी आ रही है, समझ में आ रहा है, के की वैल्यू इस तरीके से आ रही है। अब हम क्या करते हैं कि सब्स्टिट्यूट करते हैं, जो भी हमारे पास के, एच और आर की वैल्यू सबकी आ गई है, तो हमारे पास इक्वेशन क्या था, एक्स माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square, और आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी थी, आर स्क्वायर की वैल्यू चेक कर लेते हैं। आर स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से देखो, यहाँ से आप देख पा रहे होंगे आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, a square plus k square, आपको दिख रहा होगा। तो आर स्क्वायर की वैल्यू भी लिख देते हैं, a square plus k square, a square plus k square. H की वैल्यू आ गई थी हमारे पास जीरो और के की वैल्यू आई है x upon y dash plus y, ये आ गया। अब रखते हैं सबकी वैल्यू, तो जीरो रखेंगे तो ये एक्स स्क्वायर ही बनेगा प्लस वाई माइनस के की वैल्यू कितनी आ रही है, x upon y dash plus y, ठीक है। और इन सब का whole square is equal to r square, r square की वैल्यू कितनी है, a square plus k square, ठीक है। अब क्या करते हैं कि सबको पहले तो सॉल्व कर लेते हैं, फिर देखेंगे वहाँ पर। तो क्या होगा कि जब मैं इसको ऐसे लिखूंगा तो एक्स स्क्वायर ही रहने दो प्लस वाई और ये माइनस का इसके साथ हो जाएगा और ये माइनस का ये माइनस साइन इसके साथ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। तो ये फाइनली मुझे क्या मिलेगा, minus x upon y dash का whole square is equal to a square plus k square. Finally मुझे ये मिलेगा। जब मैं इसको भी सॉल्व करूँगा तो क्या मिलेगा मुझे, एक्स स्क्वायर और सॉल्व करते हैं इसको, तो एक्स स्क्वायर प्लस इसका जब करेंगे तो एक्स स्क्वायर अपॉन में वाई डैश का square is equal to a square plus k square, ठीक है, कुछ मुझे ये मिलेगा। और के की वैल्यू हमारे पास थी, के की वैल्यू यहाँ से भी शिफ्ट कर देते हैं, के की वैल्यू क्या थी उसको भी हटा देते हैं, यहाँ पर भी के की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो के की वैल्यू क्या थी हमारे पास, एक्स एक्स अपॉन में वाई डैश प्लस वाई। तो जब मैं इसको भी हटा हटा के चलना चाहिए था बट हमने नहीं किया, तो एक्स अपॉन वाई डैश का होल स्क्वायर, इन सब का होल स्क्वायर ऐसे ही रखते हैं, is equal to a square plus x upon y dash plus y का होल स्क्वायर, ये था। अब फाइनली सॉल्व करते हैं इसे, तो हमारे पास क्या मिलेगा, हमें मिल जाएगा एक्स स्क्वायर। जब मैं फाइनली सॉल्व करूँगा तो x square is equal to a square plus y square plus two y two y into में x upon y dash. Finally मुझे ये इक्वेशन मिल जाएगी। और यहाँ से अब हम इसको लिख सकते हैं सिंपल तरीके से। जब मैं सब इस वाई डैश को ऊपर ले जाऊँगा तो क्या हो जाएगा, तो इस तरीके से हो जाएगा कि सबके साथ मैं इसके साथ सबके साथ ले सकता हूँ। तो एक्स स्क्वायर जब इनके नीचे वन है, इनके नीचे भी वन है, इसके नीचे भी, इसके नीचे तो है ही वाई डैश। तो इधर जब मैं एलसीएम लूँगा तो वाई डैश हो जाएगा और ये सारे क्या हो जाएंगे, a square y dash plus y square plus two y, इसमें भी वाई डैश हो जाएगा और plus two y into x, ये हो जाएगा। और जब मैं इधर मल्टीप्लाई करूँगा तो x square y dash is equal to a square plus a square y dash plus y square y dash plus two y x, ठीक है। अब क्या होगा कि वाई डैश को सबको सब एक वाई डैश वाले को सबको साथ में ले आते हैं, तो x square minus a square plus minus ही वाई स्क्वायर, इसको इरेज कर देते हैं, a square minus y square, और इनमें से वाई डैश मैंने कॉमन ले लिया और इस साइड क्या बच गया, टू वाई एक्स बच गया, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब फाइनली मैं इन सबको एक साइड ले आता हूँ या फिर ऐसे ही रहने देता हूँ, तो मुझे फाइनली इक्वेशन मिल गया। मैं बस क्या कर सकता हूँ, x square minus a square minus y square into में वाई डैश को क्या लिख सकते हैं, d y by d x with respect to x ही तो था, is equal to two y x. तो हमारे पास फाइनल इक्वेशन ये है। और जैसे भी आपको जो भी आपको ऑप्शन मिले उस अकॉर्डिंग आपको चूज़ करना है। तो आप माइनस प्लस जो भी ये डिफरेंस दिख रहा है आपको, अगर आप इसको इस साइड लाते हो और माइनस से मल्टीप्लाई करते हो तो साइन जो है वो चेंज हो जाएंगे और उसी अकॉर्डिंग हमें साइन चेंज करने होते हैं। तो ये है हमारा आज का question. Now thanks for watching.